साथियों नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग? मजामा केम छो कसा आहिस। साथियों, NDPS में यदि आपका कोई दोस्त या आपका कोई रिलेटिव बंद है या आपके ऊपर कोई संकट NDPS का है और लॉन्ग टर्म आपका इम्प्रिजनमेंट है, आपको बेल नहीं मिल रही है, तो उस सिनेरियो में करें क्या, हमारे राइट्स क्या होंगे? क्योंकि जब भी NDPS में बेल मूव करते हैं और कंसर्न कॉन्ट्राबैंड या ड्रग की जो क्वांटिटी है वो कमर्शियल है, तो section 37 of the NDPS act हमारे आड़े आता है। एक तरफ तो जो बेल का जूरिस्प्रूडेंस है वो ये कहता है कि the bail is a rule, jail is an exception, और कानून ये भी कहता है कि every person who is an accused shall be deemed to be innocent unless proven guilty. तो उसके बावजूद भी हमें बेल क्यों नहीं मिलती है? सेक्शन 37 NDPS act का ये क्यों कहता है कि जो कंसर्न अक्यूज है उसको ये प्ली लेके आनी पड़ेगी कि उसके विरुद्ध जो है कोई प्रथम दृष्टया मामला नहीं है, और इसके साथ साथ अगर उसे बेल मिल जाती है तो वह ऐसा कोई ऑफेंस कमिट नहीं करेगा। तो साथियों, जो हमारी पर्सनल लिबर्टी है और जो बेल के अधिकार हैं NDPS में वो क्या है, और सेक्शन 37 ndps act पर एक रिसेंट जजमेंट जो सुप्रीम कोर्ट का है जिसमें ये स्पेसिफिक किया गया है कि अगर आप लंबे टाइम तक जो है जेल में हैं और आपका ट्रायल जो है वो डिले हो रहा है तो उस सिनेरियो में बेल का राइट क्या होगा अक्यूज्ड को। तो साथियों, टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपके राइट से जो है जुड़ा हुआ है और मैं एक एक बात को जो है डिस्कस करूंगा खुल के। तो साथियों, एक कॉपी और एक पेन लेके बैठिए, जो कुछ बता रहा हूँ उसको नोट डाउन भी अपने को करते हुए चलना है। साथियों, जैसा कि स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, मैंने एक कंसेप्ट लिखा है, whether bail can be granted in NDPS cases on the ground of undue delay in the trial despite of conditions in section 37. Supreme court ने कहा यस, दे सकते हैं। साथियों, सबसे पहले हम समझते हैं कि मामला था क्या और प्लीज़ जो है कोर्ट में क्या रहे अक्यूज्ड के, उसको समझना जो है ज़रूरी है। साथियों, यहाँ पर एक वर्ड यूज़ हुआ है अपीलेंट। अब आपके माइंड में आ रहा होगा भाई अपीलेंट वर्ड क्यों यूज़ हुआ है, कि जब भी हम सुप्रीम कोर्ट में जो है मूव करते हैं बेल को तो वो सीधे मूव नहीं होती है, ये मूव होती है by the way of SLP, जिसको बोलते हैं स्पेशल लीव पिटिशन। जब कोर्ट उसको एडमिट करता है तो कोर्ट उस मैटर को एज अ अपील जो है हर्ड करता है, जिस कारण वर्ड जो है अपीलेंट यूज़ किया जाता है। तो इस मामले में अपीलेंट जो है ये अक्यूज्ड है और ये चार्ज हुआ है with section 20, 25, 29 of NDPS act. Clear है? और इसने एक बेल एप्लीकेशन जो है लगाई और उसे दिल्ली हाई कोर्ट ने जो है खारिज कर दिया। प्रोसिक्यूशन का आरोप क्या है कि 28/9/2015 को उन्हें एक गुप्त सूचना जो है प्राप्त हुई, जिसके बेसिस पर रेड जो है कंडक्ट हुआ और जिसके कॉन्सिक्वेंस में अक्यूज पर्सन्स को जो है अरेस्ट किया गया, जिनके नाम थे नितेश, संजय, शरीफ खान और वीरेंद्र। और इनके पोजीशन से 180 किलो गांजा जो है रिकवर हुआ।
जब इस केस का फर्दर इन्वेस्टिगेशन हुआ, जो अक्यूज था नितेश, उसे छत्तीसगढ़ ले जाया गया और उसके regarding the identification of the co accused persons और उसके इंस्टेंस पे जो प्रेजेंट अपीलांट है या अक्यूज्ड है मोहम्मद मुस्लिम, इसको जो है अरेस्ट किया गया 3 या 4/10/2015 को। क्योंकि मिडनाइट इंटरवेंशन होते हैं जिस कारण इस तरह के वर्ड जो है लिखे जाते हैं। और फर्दर इन्वेस्टिगेशन के परसुएंस में 3 अन्य सह अभियुक्त, जो नाम मैंने बताया आपको, वीरेंद्र सिंह, दूसरा है गुड्डू, तीसरा है नेपाल यादव, इनको भी जो है अरेस्ट किया गया। प्रोसिक्यूशन का मामला क्या है कि जो वीरेंद्र सिंह है ये परचेज करना चाहता था गांजा को, जिस कारण इसने जो बैंक ट्रांसफ़र थे वो बैंक अकाउंट में दिए और वो कंसर्न अकाउंट जो है बिलोंग करता है मोहम्मद मुस्लिम को, गुड्डू को और नितेश को और उनके फ्रेंड्स को और उनकी फैमिलीज़ को, बिफोर फर्दर सप्लाइंग गांजा टू नेपाल यादव। क्लियर हो गया? तो कुल मिला के इसने ट्रांजेक्शन करे इन लोगों के खाते में और पर्पज़ का गांजा लेकर जो कंसर्न व्यक्ति है नेपाल यादव उसको मैं ट्रांसफ़र कर सकूँ। 29/16 को इस मामले में चार्जशीट फाइल हुई as per section 20, 25, 29 of the NDPS act और सेक्शन 120 बी ऑफ आईपीसी के अंदर, और 5/7/16 को जो है चार्जेस फ्रेम कर दिए against the appellant and the co accused. और एज पर द फर्दर प्लीडिंग्स दो सप्लीमेंट्री चार्जशीट भी जो है यहाँ पर फाइल हुई, जिनकी डेट थी 1/8/16 और 8/11/17। क्लियर है? यहाँ पर जो अपीलेंट था उसने बेल के लिए अप्लाई किया पर उसको बेल नहीं मिली। 7 साल बाद उसने वापस से जो है बेल के लिए अप्लाई किया। उसका कहना है कि लंबे टाइम से जो है मैं जेल में हूँ और 34 विटनेसेस जो है यहाँ पर और एग्जामिन होने और केस की जो स्पीड है वो एक्सपीडेड नहीं है। और इसके अलावा उसका कहना यह कि जो वीरेंद्र सिंह है इस केस का मेन अक्यूज और नेपाल यादव जो है इस केस का को अक्यूज्ड है, उसको हाई कोर्ट ने जो है बेल दी है ऑन ग्राउंड ऑफ डिले, तो मेरा मैटर भी on the ground of parity जो है देखा जाना चाहिए। स्टेट ने जो है इस अर्जी का विरोध किया as per section 37 of the NDPS act. यहाँ पर कोर्ट ने जो है फिर उसका इंटरप्रिटेशन किया और डिफरेंट लॉज को जो है देखा, और कोर्ट का कहना यह था कि जो बेसिक रूल है वो है बेल का, ना कि जेल का। कोर्ट ने यहाँ पर फैक्ट्स को भी देखा। फैक्ट्स क्या रिवील थे यहाँ पर कि जो गांजा जो है रिकवर्ड हुआ है 28/9/2015 को फ्रॉम 4 को अक्यूज्ड इंक्लूडिंग नितेश, और जो प्रेजेंट अपीलेंट अरेस्ट हुआ है ये हुआ है on the basis of the statement of Nitesh. Prosecution ने जो है रिलाइट किया है on the statement of Nitesh as well as on the confession statement of the present appellant in addition to this. इसके अलावा रिलाई किया है इन्होंने बैंक स्टेटमेंट पे ऑफ वीरेंद्र सिंह।
जिसने एलिजली जो ये मनी था ये ट्रांसफ़र किया अपीलेंट को ताकि गांजा जो है वो खरीद सके और फर्दर जो है नेपाल यादव को सप्लाई कर सके। बट प्रोसिक्यूशन के पास कोई भी एफिशिएंट एविडेंस नहीं है जिसके आधार पर यह कह सकें कि अपीलेंट जो है मास्टरमाइंड है या इस केस की बैकबोन है या इन एक्चुअल वो नारकोटिक्स में जो है डील कर रहा था या कोई रीजनेबल एविडेंस ऐसी फाइल पर हो कि जिसके आधार पर प्रथम दृष्टया मामला अपन ड्रॉ कर सकें। कोर्ट ने यह स्पेसिफिक किया कि सेक्शन 37 को जो है एक लिटरल इंटरप्रिटेशन जो है देना है as per the rule of the interpretation कि court should be satisfied that the accused is not guilty and would not commit any offence, ये इसमें लिखा हुआ है, तभी जो है बेल मिलेगी, अदरवाइज बेल नहीं मिलेगी। अगर ऐसा इंटरप्रिटेशन मान लिया गया तो it will result in punitive detention, जिसका मतलब क्या होता है कि बेमतलब के जो है आपने किसी को कन्फाइनमेंट में रखा हुआ है और आपके पास एविडेंस नहीं है, बट चूंकि कानून ऐसा है इसलिए आपको जो है मजबूरन किसी को जो है जेल में रखना पड़ रहा है। Punitive means the detention for the purpose of any caution और कॉजिंग एनी इंप्रेशन कि अगर कोई भी इस मामले में फंस गया तो उसको जेल में रहना पड़ेगा, भले ही उसके बाद डिफेंस है या नहीं है। The only manner in which special conditions are enacted under section 37 can be considered within the constitutional parameter is whether the court is reasonably satisfied on a prima facie look at the material on record whenever the bail application is made that accused is not guilty and any other interpretation would result in complete denial of the bail to a person accused of an offense such as those enacted under section 37 of the NDPS Act. तो कोर्ट ने बोला कि जो भी पैरामीटर हैं उन्हीं पैरामीटर के लाइट में हमें बेल को देखना है। अगर हमने उन पैरामीटर को छोड़कर सिर्फ सेक्शन 37 को देखा and ultimately it would result to denial of the bail. Clear हो गया आपने? And grant of bail on ground of undue delay, कि अगर अनड्यू डिले है तो क्या इस आधार पर बेल दे सकते हैं, क्या ऐसी स्थिति सेक्शन 37 से हिट होगी या नहीं होगी। कोर्ट ने यहाँ पर सेक्शन 436 ए को भी जो है लिखा और कोर्ट ने ये बोला कि 436 ए C R P C applicable है to the NDPS act also. साथियों सेक्शन 436 सी आर पी सी ये कहता है कि कोई व्यक्ति अगर जेल में है और उसने अपनी सज़ा का आधा हिस्सा जो है काट लिया है तो उस सिनेरियो में he is entitled to get the bail. तो कोर्ट ने इन सर्कमस्टेंसेस को देखते हुए अक्यूज को जो है बेल पर रिहा किया। तो साथियों एक मोटी मोटी बात जो है समझ में आती है कि अगर मैटर NDPS का भी है तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। कितने लंबे टाइम से अक्यूज जेल में है, ट्रायल में कितना समय लग रहा है, और अगर डिले अनड्यू है और आपके खिलाफ कोई डायरेक्ट एविडेंस नहीं है और सारा का सारा मैटर जो है कन्फेशनल स्टेटमेंट पे है और लिंकिंग एविडेंस गायब है, तो एक मजबूत आधार बनता है बेल लेने का। अगर आपके केस में ऐसी स्थितियाँ हैं तो आप अपनी फाइल को उठाएं, उसमें आप देखें कि किस कारण आप अंदर आए और क्या ग्राउंड से आपकी बेल रिजेक्शन इसके। अगर वो पॉइंट इस रूलिंग की लाइट में सेटल नहीं होते हैं तो डेफिनेटली आप बेल मूव कीजिए, बेल को आर्ग्यू कीजिए और संभावना रहती है वहाँ पर रिलीफ मिलने की। तो घबराने का नहीं है, पेशेंस से हमें आर्ग्यू करना है, चीज़ों को समझना है and definitely we will get the result. तो साथियों मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।